वेलकम बहुत बहुत स्वागत आपका सरकारी स्लेवस यूटूब चैनल पर और जी हाँ तीन जगे की भरती है भारती है वायू से नामे जिससे आप इंडियन एर फोर्स के नाम से जानते हो और तीनो के तीनो रैली भरती है एक एक करके ज़्यादा टाइम ने लेंगे आपको डिटेल में ज़्यादा नहीं बताऊंगा लेकिन मोटी मोटी सारी बात बताने ही कोसिस करूँगा और बांकी की मैं PDF नीचे comment box में दूँगा अगर आप interested हो आपको लगता है कि आप इसमें form भार सकते हो तो जाके आप उस particular PDF को देख सकते हैं ठीक है और इसका slavers के लिए exam pattern के लिए slavers क्या होगा क्या क्या चीज पूछी जाएगी तो आप जा सकते हो www.sarkarislavers.com पर अब काम की बाद सुरू करते हैं काम की जो मैं बता रहा था वो भी हालां की बात थी काम की ही थी तो देखिए जो सबसे पहली जो रैली बरती है वो उडिसा की है उडिसा स्टेट के लिए ठीक है आप अगर airman बनना चाहते हो भारती वाई उसे ना में जिसे आप group Y जिसे non-technical के र जिस थी आप इसे जो है ना देख सकते हैं तो आप यहां से देखिएगा जो मेड असिस्टेंट की जो है यह 4 फरवरी 5 फरवरी और 6 फरवरी को रैली भरती आपकी चलने वाली है ठीक है और इसके अलावर जो आटो टेक की है जो और आइफ की पी की है तो इसकी जो है आप प्रवाम आपका चालू हो जाएगा तो आप थोड़ा जल्दी जाएगा ताकि आप इसमें पार्सपेट कर सकें अब देखिए कि आपका कौन से ग्राउंड पर होने वाला यह भी आप देख सकते हैं बहरामपूर यूनिश्टी ग्राउंड ठीक है बरहरामपूर ठीक है ग हो गई जो बच्चे 17 जनवरी 2000 और 30 दिसंबर 2003 के पहले पहले एक जन में इन दोनों डेटों के बीच में अगर आपकी डेटा बर्थ पढ़ रही है तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो इसमें देखिए फॉर्म भरना नहीं है क्योंकि यह रैली भरती है अब डिरेक्ट जा जा दूं कि अगर आप जो है ना आट्टो टेक एंड आयफ पी के लिए जाना चाहते हो नॉन टेक्निकल जिसमें आप जा रहे हो तो कच्छा 12 पास होना चाहिए पचास प्रसद नंबर के साथ में और साथ में अंग्रेजी भी होनी चाहिए ठीक है तो यह चीज जरूरी थ इसके बाद अगर आप नॉन टेक्टिंगल मेडिकल एसिस्टेंट के लिए जा रहे हो तो बात वही है कि आपका 12 पास होने चाहिए लेकिन बाइलोजी आपके पास में होना चाहिए और 50% नंबर होने चाहिए तो यह बात होगी एजूकेशन क्वालिफिकेशन की उम्र सीम आप देख सकते हैं मैं आपको बताऊंगा तो यह भी जो बरती यह नॉन टेक्निकल की ही बरती है और आपकी जो रैली बरती चलेगी आप यहां से देख सकते हैं स्पोर्ट्स स्टेडियम नियर गॉर्मेंट तुलसी डिगरी कॉलेज अनुपुर एमपी मद्ध प्रदेश में ठीक है और यह आप सुबह 6 वज़े यहां भी पहुंच सकते हैं 10 वज़े से आपकी दोड़ वगरा जो है न सुरुवात हो जाएगी काफी प्रोग्राम जो ह ठीक है बदवानी भोपाल ठीक है गुना जबुआ खंडवा ठीक है यह जो जिलें उपर वाले मैं आपको दिखा रहा हूं ठीक है तो इन जिलों की भरती चलेगी 2324 को ठीक है तो इसी दिन सारे सबसे पहले आपका जाते जाते आपकी दोड़ वगरा होगी फिर रिटेन हो ठीक है तो यह जो जिलें बचे हुए हैं ठीक सीवपरी वगरा तो इन सब की 26 27 28 को चलेगी ठीक है तो सबसे पहले आपका फिचकल होगा मतलब दोड़ वाग वगरा अब सबसे टफ सारी चीज है यह उसके बाद आपका ततकाल रिटेन टेस्ट वगरा ले लिए जाएगा अब देखो सेम वही चीज है आपकी जो उम्र सीमा है 17 जनवरी 2000 से 30 दिसंबर 2003 के बीच में होनी चीज है और अगर आप जो ना आट्रो टेक बनना चाहते है तो अच्छा 12 पास होने चीज है 50 प्रसत नंबर प्लस इंग्लिस भी होनी चीज है और सेम चीज अगर आप मेडि किसरी रेली बरती आपको बता रहा हूं मैं यह है आपकी असम स्टेट की अरुनांचल प्रदेश की मेगाले की मिजोरम नागालेंड त्रिपुरा एं मनिपुर जो सेवन सिस्टर्स कई जाती है भारत की है उन सातों जो है आप जो केंदर सासित प्रदेश है इनकी भरतिया औरो असम के बच्चे हैं अरुनांचल प्रदेश के बच्चे मेगालय के मिजोरम के नागालेंड उत्र प्रदीपुरा एँżenia 16 फर्वरी यो 17 फर्वरी और मनिपुर के बच्चे हैं 19-20 और 21 ठीक है तो आप यहां से देख सकते हैं आपकी भरती इसमें होने वाली है और एक चीज इंपोर्टेंट थी यह काफी ज़रूरी चीज थी तो यह बात हो गई अब हम थोड़ा सा और देख लेते हैं आंगे बढ़ने की सरंकला में एक एक करके यह देखिए आपकी जो फिटनेश टेस्ट होगा वह होगा एरफोस स्टेशन बोजर गुवाटी असम यहां पर आपको जो है ना टेस्ट होगा जिसे 11 एरमें सेलेक्शन सेंटर वियाई पी चॉक गुवाटी असम कहते हैं तो यहां पर आपका फिजकल वगएर आपका होगा तो यह चीज भी देख ली कौन-कौन बच्चे इसमें फॉर्म बर सकते हैं तो यह एक बार मैं आपको यहां स और बता देता हूँ यह एड्रेस है नियर लेग गेट एरफोस इस्टेशन बोर्जर गुवाटी असम तो यहां पर आपका होगा सुबह छे वजए आप सारे डाकुमेंट्स के साथ में पहुंचना ठीक है तो यह चीज हो गई और आंगे बढ़ने किस रंखला में कच्छा बारा पास का बच्चा इसमें फॉर्म भर सकता है ठीक है और उस मिनिमम्म आपके 50% नमबर होने चाहिए तो यह मोटी-मोटी बाते हो गई अब स्लेवर्स के रिटेन ग्जाम में क्या होगा इसके लिए आप www.sarkarislavers.com पर जा सकते हैं सरकारी स्लेवर्स.com पर ठीक है कैंसी पसंद आई हो तो आप PDF एक बर देख लेना मैं नीचे तीनों की PDF MP वाली PDF ठीक है और असंत्रपुरा वाली PDF और अरुणांचर प्रदेश वाली जो यह PDF थी मैं तीनों यह PDF आपको नीचे दे दूँगा और ओडिसा वाली भी तो आ से जाके आप अच्छे से और कीजिए दोस्तों के साथ में हम आप से मिलते हैं गलोडिम तब तक लिए वंदे मात्रम